हमें सीज़न वाली सब्ज़ी तो ज़रूर ही ट्राई करनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पर आज बारिश के समय में मिलने वाली अरबी की सब्ज़ी बना करके तैयार की है। बहुत ही टेस्टी है और आप बहुत ही बेसिक सी रेसिपी है और बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। Hey everyone, Desi cooking with Ekta में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ अरबी की सब्ज़ी। थोड़ा नया तरीके से बना के तैयार किया है, पर बहुत ही आसान और बहुत ही चटपटी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पर धो के साफ़ करके अच्छे से ले लिया है और अब चलते हैं हम इसका मसाला तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी में लिया है हल्दी और साथ में ही हम ले लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो हल्दी मैंने यहाँ पे डेढ़ छोटा चम्मच लिया है। नमक डाल देंगे और साथ ही हम ले लेंगे लाल मिर्च। तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है, अगर आपको चाहिए तो आप तीखी वाली का भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके साथ ही हम ले लेंगे यहाँ पर एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, साथ में थोड़ा सा हमने लिया है जीरा पाउडर और इसके बाद हम लेंगे काली मिर्च का पाउडर। तो काली मिर्च और जीरा का पाउडर हम यहाँ पर आधा छोटा चम्मच ही लेंगे और उसके साथ हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक अच्छा सा घोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे घोल देती हूँ और इसका एक मोटा सा घोल बना के तैयार करना है, बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए हमारा घोल तैयार हो गया। अब साथ ही हम एक और कटोरी लेंगे और इसमें डालेंगे हम एक से डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं।
पर चार से पाँच टेबल स्पून मैंने पानी डाला है और इसे घोल करके हम तैयार कर लेते हैं और इसे रख लेते हैं। तब तक हमारा कढ़ाई भी गर्म हो गया है और अब हम डालेंगे इसमें तेल। तो मैंने तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल का यूज़ किया है। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं, बट सरसों का तेल का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इसमें आप सब्ज़ी बनाइए। अब जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे मेथी के दाने। तो मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने डाले हैं और तेल हमारा बहुत ही अच्छे तरह से गर्म होना चाहिए। और जब मेथी के दाने जो है वो हमारे गोल्डन हो जाएँगे तब हम इसमें अपना जो अरबी कट करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। मीडियम टू स्लो फ्लेम पर धीरे धीरे फ्राई करना है, बिल्कुल सुनहरा कलर आ जाएगा तब तक हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे और मीडियम टू स्लो फ्लेम रखेंगे और धीरे धीरे इसे पकाते रहेंगे। अगर आप चाहें तो इसे ढककर पका सकते हैं या ऐसे खुले करके भी आप पका सकते हैं। देखिए यहाँ पे चार से पाँच मिनट हो गया है और जो हमने फ्राई किया था इसका कलर भी कितना अच्छा आ गया है ना। तो अब हम इसमें जो हमने मसाले का घोल बनाकर तैयार किया था, धनिया और काली मिर्च और लहसुन अदरक का, तो अब हम उसमें वो डाल देंगे और डाल करके इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो मैंने मसाला रखा था वो सब हम इसमें डाल देते हैं और इसे हमें अच्छे से मिला लेना है कि जो हमारा सब्ज़ी है ना वो मसाले का पूरा कोटिंग उसमें हो जाए अच्छे से। और इसी तरह से चलाते हुए हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और गैस का फ्लेम हम यहाँ पर स्लो करेंगे और धीरे धीरे इसे फ्राई करना है बिल्कुल पाँच से दस मिनट तक।
और अगर आपको लगे कि मसाला थोड़ा सूखा पड़ रहा है तो आप इसमें पाँच से छः टेबल स्पून पानी ऐड कर सकते हैं और फिर उसे फ्राई कीजिए। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया है, जिससे हमारा जो आ, मसाला है ना, पाँच से छः टेबल स्पून मैंने पानी ऐड किया है और धीरे धीरे इसे मैं पका रही हूँ। और गैस का फ्लेम हम स्लो रखेंगे, बिल्कुल स्लो रहेगा। आप इसे ढककर फ्राई कर, कर सकते हैं और ढककर फ्राई करने से जो हमारी सब्ज़ी है ना वो बहुत जल्दी पक जाएगी। तो आप इसे ढक करके फ्राई करते हुए इसी तरह से पाँच से दस मिनट तक पकाइए। मिनट के बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया और आप देखिए कितना अच्छा इसका कलर भी आ गया है। जो हमारा तेल है वो भी थोड़ा ऊपर हमें दिख रहा है और मसाले भी जो थोड़े सूखे हो चुके हैं। तो अभी हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है, अभी और हम इसे थोड़ा फ्राई करेंगे। तो अभी इसे हम ढक करके फिर से वापस ढक करके मीडियम टू स्लो पर छोड़ देंगे कुछ दो से तीन मिनट के लिए वापस। और यहाँ पे देखिए दो से तीन मिनट हो गया है और ये पूरी तरह से मसाला और जो हमारा अरबी है वो एक दूसरे में मिक्स हो गया है और गोल्डन बहुत ही अच्छा कलर भी इसका आ गया है। तो अब हम इसे चला लेते हैं और थोड़ा सा मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे और एक मिनट तक हम इसे ऐसे ही सूखे फ्राई करेंगे। बहुत ही सूखा जो इसका सौंधा सौंधा सा टेस्ट सब्जी में आता है वो बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से फ्राई करने पे। तो यहाँ पर पूरी हमारी जो सब्जी है ना, जो मसाले पूरे इसमें कोट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ गिलास पानी इसमें डाल दिया है। यहाँ पर हम थोड़ा सा इसे मिला लेंगे और मिला करके ढक के हम छोड़ देंगे इसे पाँच से दस मिनट तक धीमी आंच पर पकने के लिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा और ये धीरे धीरे पकेगा और गैस का फ्लेम हमें धीमा रखना है और बीच बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट हो गया है और मेरा जो सब्जी है ना वो थोड़ा पक के तैयार हो चुका है। तो हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और ऐसे ही हमें लटपटा सा सब्जी रखना है। तो हम यहाँ पर चेक कर लेंगे कि हमारा जो अरबी है वो पका कि नहीं। यहाँ पर देखिए मैंने कट करके चेक किया तो मेरा जो अरबी है वो अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। तो जब हमारा सब्जी इस स्टेज पे पहुँच जाए तब हम इसमें डालेंगे आमचूर जो हमने पानी में घोल करके रखा था। अगर आप चाहें तो इसे स्किप करके नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आमचूर का यूज़ किया है और वो मैं अभी इसमें डाल देती हूँ अच्छे से और फिर हम इसे मिला लेंगे।
और एक मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और यहाँ पर हमारी अरबी की जो सब्ज़ी है वो बन के तैयार हो चुकी है। आप इसे एक बाउल में निकाल लीजिए। और यहाँ पर देखिए हमारा अरबी का जो मसाला अरबी की सब्ज़ी है वो बन के तैयार हो चुकी है और कितना अच्छा कलर और कितना आ, मतलब चारों तरफ से मसाला इसमें बराबर कोट हो चुका है। और इसे आप गर्मा गर्म रोटी के साथ खाइए, आप पूड़ी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही अच्छी टेस्टी सब्जी बन के चटपटी सी तैयार होती है ये। आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पर मसाला अरबी की चटपटी सी सब्जी बनकर तैयार है। आप एंजॉय कीजिए गर्मा गर्म और कमेंट्स करिए कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। और फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Bye bye.